बोलिए बाबा भोलेनाथ की, आदि देव महादेव शिव शंभो की। प्रिय भक्तजनों, भगवान भोले शंकर के अनेकों नाम हैं, अनेकों लीलाएं हैं। 12 ज्योतिर्लिंग में केदारनाथ ज्योतिर्लिंग का महत्व बहुत है भक्तों। केदारनाथ ज्योतिर्लिंग पर्वतराज हिमालय की चोटी पर स्थित है। यहाँ की प्राकृतिक शोभा देखते ही बनती है। इस चोटी के पश्चिम भाग में मंदाकिनी नदी के तट पर केदारेश्वर महादेव का मंदिर, जिसे मोक्ष का धाम कहा जाता है भक्तों। जब पांडवों पर भाइयों की हत्या का दोष आया, तब उस वक्त अपने सभी पापों को धोने के लिए शिव का आशीर्वाद बहुत जरूरी था भक्तों। तब पांडवों से रुष्ट होकर भोले शंकर यहां आकर केदारनाथ बन गए। तो चलिए केदारनाथ ज्योतिर्लिंग की गाथा सुनते हैं। मंदाकिनी नदी के तट पे दर्शन पाने आते हैं, दर्शन पाने आते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम katha सुनाते हैं। केदारनाथ के चरणों का हम ध्यान लगाते हैं, हम सब ध्यान लगाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम katha सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
महाभारत के बाद में पांडव बंधु करे विचार, भाई हत्या के पाप से कैसे हो जाए उद्धार। सोच रहे थे शिव भोले का आशीर्वाद पाए, शंकर भोले रुष्ट थे दर्शन देना ना चाहे।
भोले केदार में जाकर बस गए होकर अंतर ध्यान। इस चिंता में पांडव भाई रहते थे परेशान। पीछा करते करते पांडव पहुंच गए केदार। भैंसे वाला रूप प्रभु शंकर ने लिया था धार। अन्य पशुओं में ही जाकर खुद वो मिल जाते हैं, भोले खुद मिल जाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
भीम बली ने अपने रूप को बड़ा बनाया था, बड़ा बना के दो पहाड़ों पर उसे फैलाया था। अन्य गाय भैंसे बैल यहाँ वहाँ गए पधार। शंकर रूपी भैंसे हुए ना जाने को तैयार। फिर भैंसे पर जाकर झपटे भीम बली बलवान। भैंसे रूप में शंकर शंभू हो गए अंतर ध्यान। भीम बली ने भाग पीठ का कस के पकड़ लिया। दृढ़ निश्चय देख के शिव ने दर्शन दे दिया। पांडव को शिव सब पापों से मुक्ति दिलाते हैं, भोले मुक्ति दिलाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
भीम हिमालय की चोटी पर है केदार ज्योतिर्लिंग। साधारण सा सेवक कैसे समझे शिव के रंग। महादेव का मंदिर देता हमको धर्म संदेश। आदि देव मेरे गंगा धराए भोले बड़े महेश। ज्योतिर्लिंग के बारे में एक और कथा आती, बड़ी ही पुण्य फलदाई है मन चित को भाती। महातपस्वी नर नारायण कर रहे तप कठोर, शिव के दर्शन हो जाए बस ख्याल नहीं था और। अटल साधना ऐसी जिसमें डिग ना पाते हैं, जिसमें डिग ना पाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
नर और नारायण नामक दो महातपस्वियों ने बहुत से वर्षों तक भगवान भोलेनाथ की भक्ति और आराधना की। एक पैर पर खड़े रहे, निराहार रहकर एक लक्ष्य बनाया ताकि बाबा भोलेनाथ के दर्शन हो जाएं। ऐसे कठोर तप का जिक्र तीनों लोकों में इससे पहले किसी ने नहीं किया था भक्तों। यक्ष, गंधर्व, ऋषि, मुनि सब उस तप की प्रशंसा करते नहीं थकते थे भक्तों। सुनिए ये कैसे और कब हुआ। बोलिए बाबा भोलेनाथ की। एक पैर पर खड़े रहे वो बीते वर्ष हजार। शिव नाम का जाप किया था रहकर ही निराहार। नर नारायण के इस तप की चर्चा छिड़ गई थी, सब देवों के कानों में ये खबर ही पड़ गई थी। यक्ष व गंधर्व ऋषि मुनि जन तप से अति प्रसन्न, किसी किसी को लगती है ये ऐसी हरी लगन। महातपस्वी नर नारायण ब्रह्मा भी कहते, सत्य की प्रशंसा बिन तो विष्णु भी ना रहते। तीन लोक के सारे देवता जिक्र चलाते हैं, इसका जिक्र चलाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
औघड़दानी भूत भवन श्री शंकर भोलेनाथ, कठिन साधना से खुश होकर कहने लगे यूं बात। इन दोनों के दिल का हाल तो लेना ही होगा, नर नारायण को तो दर्शन देना ही होगा। शिव ने दर्शन देकर उनको धन्य कर डाला, शिव के जैसा दूजा देवता ना भोला भाला। दर्शन पाकर भक्त मगन हो गए थे भाव विभोर, जिसको शिव के दर्शन होते क्या चाहिए और। मंत्र और स्तुति से वो तो शिव को मनाते हैं, वो भोले को मनाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
भोले बोले मांग लो मुझसे जो भी वर चाहो, तुम दोनों पर प्रसन्न हूँ मैं, बोलो बतलाओ। हम पे प्रसन्न हो तो नर नारायण यूं बोले, अपना रूप यहाँ करो स्थापित है शंकर भोले। सदा सर्वदा यहाँ रहे तो हो जाए कल्याण, इतनी कृपा कर दो हम पर हे शिव शंकर भगवान। होगा यहाँ निवास आपका पावन बने स्थान, सफल तपस्या हो जाएगी पूर्ण हो अरमान। नर नारायण बोले हम तो इतना चाहते हैं, हम बस इतना चाहते हैं, केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
इतने कठोर तप के बाद भोलेनाथ ने तो दर्शन देना ही था। औघड़दानी भूत भावन भगवान भोलेनाथ उन दोनों ऋषियों को दर्शन दे देते हैं और उनसे कहते हैं कि बोलो, अब तुम और क्या चाहते हो। ये बातें सुनकर नर और नारायण ने कहा कि बाबा भोलेनाथ, आप केदारनाथ ज्योतिर्लिंग के रूप में यहां वास करें। आपके सदा सदा यहां रहने पर हम कृतार्थ हो जाएंगे। भगवान भोलेनाथ ने तथास्तु कहकर मनोकामना पूर्ण कर दी। तब से केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग के रूप में ये स्थान जाना जाता है। आदि देव महादेव शिव शंभो की। दर्शन पूजन करने मनुष्य जो यहाँ आएगा, अविनाशी भक्ति के संग वो पार हो जाएगा। मानव का कल्याण होगा, हो जाए उद्धार। प्रार्थना है बस यही हमारी, भोले करो स्वीकार। ज्योतिर्लिंग केदार रूप में शिव भोले का वास। केदारनाथ है मोक्ष द्वारा जन जन का विश्वास। ज्योतिर्लिंग श्री केदारेश्वर शिव का रूप जानो। भोलेनाथ दुख भंजन बाबा भक्तों पहचानो। हिमालय की चोटी पे शिव पूजे जाते हैं, भोले पूजे जाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम katha sunate hain.
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
नर नारायण ने भोले से जो ये वर चाहा, कृपा सिंधु शिव शंकर से वो वर पल में पाया।
ज्योतिर्लिंग का दर्शन पूजन संग में यहाँ स्नान, लौकिक फलों को दे देता है करिए नित गुणगान। केदारनाथ के दर्शन से ही मिलती शिव भक्ति, जिसके मन में शिव भक्ति है मिलती शिव शक्ति। बड़ा पवित्र बड़ा ही पावन शिव का है ये स्थान, अपने साधक को दे दर्शन शिव भोले भगवान। ऋषि मुनि भी हम सबको यही समझाते हैं, सब यही समझाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
इस चोटी के पूर्व भाग में देखो अलकनंदा, बद्रीनाथ का मंदिर वहां पे खो जाए बंदा। मंदाकिनी व अलकनंदा मन को लुभाती हैं, दोनों नदियां रुद्र प्रयाग में आ मिल जाती हैं। दोनों नदियों की ये पावन है संयुक्त धारा, गंगा भागीरथी में मिल जाता भक्तों जल सारा। केदारनाथ व बद्रीनाथ के चरणों को धोती, ऐसे जल को छूने से ही मुक्ति तक होती। भाग्यशाली प्राणी दर्शन करने को जाते हैं, दर्शन करने जाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।
यहाँ कुदरती शोभा भक्तों देखते बनती है। भोला भी अरदास सुने माँ गौरा सुनती है। केदारनाथ के प्रांगण में नंदी बैल वाहन, जिसके दर्शन मात्र से मन हो जाता पावन। केदारनाथ के मंदिर का किसने किया निर्माण, इसका तो उल्लेख नहीं ना मिलता कोई प्रमाण। कमल सिंह मेरे गुरु कर्ण सिंह शिव के पुजारी थे। शिव की रजा में राजी रहते आज्ञाकारी थे। बेल पत्र हम शिव चरणों में खूब चढ़ाते हैं, हम बेल पत्र चढ़ाते हैं। केदारनाथ की अति पावन एक गाथा गाते हैं, हम katha sunate hain.
जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान। जय महादेव भगवान, हमें दो भक्ति का दान।